दोस्तों स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ day, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं aman sir wifistudy, थोड़ा आपको सिक्स एम पर ये वीडियो रेगुलर मिल सके। और ये अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए है, ठीक है। आपको unacademy जितने भी गोल्स हैं वहाँ ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है इंस्टीड ऑफ टेन परसेंट। ये अपॉर्चुनिटी को मिस मत करिएगा। लाइव अमन कोड यूज़ करना है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। किसी भी एग्जाम के लिए आप इसे यूटिलाइज कर सकते हैं। आज के दिन की शुरुआत, पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने। रिसेंटली कितने एक्सपोर्टर्स जो हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया एपीईडीए पवेलियन, एशिया का जो बिगेस्ट फूड फेयर है इसमें, तो अस्सी एक्सपोर्टर्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया। एपीईडीए क्या है? ये है agriculture process food product export development authority. जितना भी प्रोसेस फूड होता है उसको कितना एक्सपोर्ट करना है, किस तरीके से, उसका एक थर्टी सिक्स्थ एडिशन अभी एशिया का biggest B to B international food and hospitality fair हुआ था आहार बीस बाईस के नाम से। तो ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है कि आहार बीस बाईस जो है ये किस लिए था? एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए, जो कि एबडा के द्वारा शुरू किया गया। APEDA ministry of commerce and trade के अंडर आता है। और जितना भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है जो कि एक्सपोर्ट किया जा सकता है, एग्जाम्पल फूड, बिवरेज इंडस्ट्री, इन सभी के ऊपर प्रमोशन को किया गया। थीम इसका रहा था ज्योग्राफिकल इंडिकेशन प्रोडक्ट जो है इसका थीम रहा। और ये फेयर जो है छब्बीस अप्रैल से स्टार्ट हुआ प्रगति मैदान दिल्ली में। चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन। आईबी मिनिस्ट्री के द्वारा हाल फिलहाल में कितने यूट्यूब चैनल्स को ब्लॉक किया गया है? तो इन टोटल सोलह हैं, जिसमें कुछ इंडियन यूट्यूब चैनल हैं दस, और जो छः के आसपास हैं वो पाकिस्तान बेस्ड जो है यूट्यूब चैनल है। आईबी के अनुसार ये जो सोलह यूट्यूब चैनल हैं ये national security, foreign relation, public order, इन सभी के ऊपर स्ट्रेस डालता है। जैसे एग्जांपल इंडिया के सैनी एजुकेशन रिसर्च, हिंदी में देखो आज तक, ठीक है, आज news, SBB news, defence news twenty four, ये सब जो हैं ये इंडियन यूट्यूब चैनल्स हैं जिनको ब्लॉक किया गया है। पाकिस्तानी बेस्ड यूट्यूब चैनल है आज तक पाकिस्तान, डिस्कवर पॉइंट, ये सब इनको भी ब्लॉक किया गया है, जो कि डिसहारमोनी जो है और फेक कंटेंट होता है, इन्फॉर्मेशन जो है करेक्ट नहीं होती, तो इस वजह से जो है ये ब्लॉक किया गया। इससे पहले भी जो है मिनिस्ट्री के द्वारा जो है गाइडलाइंस दी गई थी इन सब चीज़ों को लेके। रिसेंटली कौन से व्यक्ति हैं जिन्होंने ट्विटर को एक्वायर कर लिया चौवालीस बिलियन डॉलर का? ये डील पहले भी एक बार ही आ चुकी है, एलोन मस्क। देखिए पहले भी जो एलोन मस्क है इन्होंने जो है ऑफ़र दिया था ट्विटर को, लेकिन उस समय ट्विटर ने इनके ऑफ़र को जो है रिजेक्ट कर दिया था, एक तरीके से हार्श तरीके से रिजेक्ट किया था। लेकिन अब जो है ट्विटर जो है इसको एक्सेप्ट कर चुका है। सोशल नेटवर्किंग साइट ट्विटर जो है चौवालीस बिलियन डॉलर की एज द शेयर जो है इस समय एलोन मस्क का fifty four point two zero dollar का है, वैल्यू जो है उसकी ये है, तो इसको एक्वायर कर रहे हैं, ठीक है। इससे पहले इन्होंने जो ऑफर दिया था वो चौदह अप्रैल को ऑफर दिया था। देखिए फ्री स्पीच के लिए ट्विटर एक बहुत बड़ा स्पेस माना जाता है, जिसमें ट्विटर एक डिजिटल टाउन स्क्वायर टाइप है, जो कि फ्यूचर में जितनी भी डिबेट्स होने वाली हैं वो इसी में होगी। तो डेफिनेटली ऐसे प्लेटफॉर्म पे फोकस करना ज़रूरी है। चलिए देखिए ट्वेंटी फोर समर डीफ ओलंपिक जो है ब्राज़ील में होने वाला है, कब से कब तक? तो फर्स्ट मई से लेके पंद्रह मई के बीच में होगा, ट्वेंटी फोर्थ ट्वेंटी फोर्थ होगा। यहाँ पे खास बात यह है कि जो इस ओलंपिक में डीफ ओलंपिक में इंडिया से सबसे बड़ा जो है कॉन्टिजेंट जाने वाला है, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर होंगे। फोर्टी सिक्स पार्टिसिप जो पार्टिसिपेंट हैं वो इंडिया से होने वाले हैं, जो कि thirty nine man, twenty six women and twelve coach and eight जो है सपोर्ट स्टाफ एंड बारह ऑफिशियल इन टोटल जो है, जिसमें जो प्लेयर्स हैं उनका जो है आंकड़ा अलग है, ध्यान रखिएगा। इससे पहले भी 2017 में डी ओलंपिक हुआ था जो कि टर्की में हुआ था, ठीक है। तो ये डेलीगेशन जो है एक मेगा इवेंट है इंडिया के लिए, जिसमें इंडिया पार्टिसिपेट करने वाला है। और दीपा मलिक जी ने जो जितने भी डीफ ओलंपिक में मेंबर जाने वाले हैं उन सभी को प्रमोट भी किया है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, वर्ल्ड ओल्डेस्ट पर्सन जिनका निधन जो है इस एज में हुआ, 119 की एज में, कौन से देश से? तो जापान। तो जापान की वुमेन थी, ठीक है, ओल्डेस्ट पर्सन जिनका निधन जो है 119 की एज में हुआ, इनका नाम है काने तनाका, जिनका जन्म 2 जनवरी 1903 जो है फुकुओका रीजन जापान में जो है सदर्न वेस्टर्न वहाँ पे हुआ था। तो इम्पोर्टेंट है इनको, ये जो है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में इसको सम्मिलित किया गया था 2019 में, 2019 में सम, सम्मिलित किया गया था। उसके अलावा इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में भी पार्टिसिपेट करना था, लेकिन पेंडेमिक की वजह से ये पार्टिसिपेट नहीं कर पाए। चलिए देखिए, बीजेपी लीडर ने हाल फिलहाल जितने भी बीजेपी लीडर्स हैं वो सेलिब्रेट करने वाले हैं कितने ईयर मोदी गवर्नमेंट के, यानी कि बीजेपी गवर्नमेंट के, तो एट ईयर्स। देखिए ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि पहले भी जो है ये पार्टिसिपेट किया गया था, लेकिन इसको कोविड की वजह से रोक दिया गया था, लेकिन अब इसको एक बड़े पैमाने पर सेलिब्रेट किया जाने वाला आठ साल जो है बीजेपी सरकार के आने के। तो ये इवेंट जो है तीस मई को होने वाला है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। तो आ सकता है क्वेश्चन कि इवेंट कब होने वाला, उसके अलावा ज़्यादा चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है इसमें। चलिए देखिए, हाल फिलहाल में कौन से व्यक्ति हैं जिन्होंने यूरोपियन कमीशन के जो प्रेसिडेंट हैं उनसे बात करी है, तो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, ठीक है। तो ये यूरोपियन कमीशन के प्रेसिडेंट है कौन, ठीक है, उर्सुला वोन डेर जो हैं, इन्होंने दिल्ली में विजिट किया, तो इस वजह से ये जो है इनका वार्तालाप नरेंद्र मोदी जी के साथ हुआ है। और डिस्कशन इसी चीज़ पे हुआ है कि इंडिया और यूरोपियन यूनियन का स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप किस तरीके से बढ़ सकता है, trade, climate, digital technology, people to people ties में किस तरीके से आगे किया जा सकता है।
उसके अलावा जैसे यूक्रेन का जो इशू है, रशिया और यूक्रेन का इशू, उस पर भी डिस्कशन किया गया। World trade organisation, G twenty issues, ये सब चीज़ों पे है स्ट्रैटेजिक इंगेजमेंट हुआ है। रिसेंटली कौन सी कंट्री ने वॉर्न किया है यूएसए को कि आप यूक्रेन को इस तरीके से आर्म्स की मदद ना करें? तो रशिया ने ये स्टेटमेंट दी है। तो रशिया के जो एंथलो जो है, ठीक है, Moscow brand ambassador to USA, इनके द्वारा ये स्टेटमेंट दी गई है कि जो अमेरिका यूक्रेन को आर्म सप्लाई कर रहा है, इट्स लाइक कि pouring all oil on the flame, यानी कि जो है आग में तेल डालने का ही काम है। तो इतना जितना यूएसए ने प्रोवाइड किया 6.4 बिलियन का मिलिट्री असिस्टेंस यूक्रेन को 2014 से लेके उसके बाद अभी इस वॉर के टाइम पे, ठीक है, तो ये एक तरीके से इनकी स्टेटमेंट जो है रशियंस की आई है। Let's see the next question. Recently किनको जो है फिफ्थ, मतलब अभी फिफ्थ राउंड ऑफ टॉक्स हुई हैं सऊदी अरेबिया की कौन से देश के साथ? तो आंसर है ईरान के साथ। तो इनके बीच में अब ये फिफ्थ राउंड ऑफ टॉक्स हो रही हैं, जिससे कि एक पॉजिटिव अपडेट आ सके, पॉजिटिव और सीरियस जो है ये लेटेस्ट टॉक थी जो कि सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच में हुई, सो that कि इनका जो रिलेशनशिप है उसमें एक प्रोग्रेस आ सके। इसकी शुरुआत जो है डिप्लोमेटिक टाइज़ की तेहरान और रियाद के बीच में जो है 2016 में हुई थी, है ना। उसके बाद बहुत सारे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुए, चार राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हो चुके हैं। लास्ट जो है सितंबर में हुआ था, है ना। तो अभी जो है इस पर और आगे जो अपडेट है मैं आपको कवर करा दूंगा जो भी अगर आता है। Let's see the next question. देखिए ये बहुत बेसिक सा है। कौन से देश की फॉरेन ऑफिस जो है इन्होंने जो है जारी किया है कि अगर आप पाकिस्तान के किसी भी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं, एनरोल कर रहे हैं, तो आप एक बारी इंडियन एडवाइजरी को ज़रूर देख लें। तो हमें इंडियन एडवाइजरी देखने की ज़रूरत है। वैसे तो पाकिस्तान ने ये अनाउंस किया है। देखिए इंडियन एडवाइजरी के बारे में जानते हैं। इंडिया के जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है यूजीसी, उन्होंने और even All India Council of Technical Education ने, इन्होंने 22 अप्रैल को एक जॉइंट एडवाइजरी दी थी कि इंडिया का कोई भी स्टूडेंट पाकिस्तान के किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में एनरोल ना करे, अगर वो कर रहे हैं तो उनकी डिग्री वैल्यूएबल नहीं मानी जाएगी। तो इस वजह से जो है पाकिस्तान के जो फॉरेन ऑफिस है उन्होंने भी इस स्टेटमेंट को जारी किया है कि आप एक बार इंडियन एडवाइजरी देखें और परस्यू उसी हिसाब से करें। चलिए देखिए हाल फिलहाल में कौन सी कंट्री ने ऑब्जेक्ट किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की कश्मीर विजिट, जो जम्मू में एग्जैक्टली हुई थी। पाकिस्तान ने ही ऑब्जेक्ट किया है। पाकिस्तान ने ऑब्जेक्ट किया है कि जो नरेंद्र मोदी जी ने अभी जम्मू विज़िट किया था और उसमें कुछ प्रोजेक्ट जो हैं उनको फाउंडेशन स्टोन रखे। एग्जांपल रतेल कवार हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो कि 800 उसके अलावा चेनाब रिवर पे जो है प्रोजेक्ट्स हैं, इन सभी को जो है अपोज किया है कि ये एक तरीके से इंडस वाटर ट्रीटी जो है उसको कंट्राडिक्ट करता है, तो इस वजह से इनके द्वारा ये स्टेटमेंट, वैसे ऐसा कोई कॉन्ट्राडिक्शन है नहीं है, ठीक है। और वैसे भी प्रधानमंत्री मोदी जी की 370 टूटने के बाद ये पहला पब्लिक इंगेजमेंट था, तो ये एक मैटर करता था। चलिए देखिए क्विक पॉइंट, हाल फिलहाल में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कितने देशों को मलेरिया फ्री घोषित किया है, तो 12। सीबीएसई ने हाल फिलहाल में मुगल कोल्ड वॉर और सेवरल अदर टॉपिक्स जो हैं इसको अपने बोर्ड से हटा दिए हैं, यानी कि सिलेबस से। रिसेंटली सिपरी के अकॉर्डिंग इंडिया जो है third highest military expenditure country है वर्ल्ड में, जिसका एक्सपेंडिचर 76.6 बिलियन यूएसडी है। देखिए कल एक सवाल पूछा गया था कि गार्ड सेल का स्टोमेटा में क्या फंक्शन है, तो ये बिल्कुल रिया सिंह का आंसर सही, both opening and closing of the stomata. आज का सवाल, दिलवाड़ा जैन टेम्पल कहाँ पर सिचुएटेड है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करेगा aman sir wifistudy 6 AM पर ये वीडियो के लिए। Report and win option utilise करिए। देखिए ये अपॉर्चुनिटी मिस मत करिएगा, आपको आज के दिन में ठीक है 20% डिस्काउंट मिल रहा है इंस्टेड ऑफ 10%। ये नॉर्मल 10% होता था, लेकिन अभी आप अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए, कोड आपका लाइव अमन है, इस कोड को लगाते ही आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा unacademy के किसी भी कोर्स में, जो कि मैक्सिमम है आज का। यूटिलाइज करिए इसे, लाइव अमन कोड यूज़ करके 10% की जगह आपको जो है 20% डिस्काउंट मिलेगा। बाकी आप सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.